तो दोस्तों अगर आप एक CSC VLE हैं तो आप सभी CSC VLE के लिए यहाँ पर जो है CSC पोर्टल में एक नई सर्विस को लाइव किया गया है जिसका नाम है समग्र EKYC। दोस्तों इस सर्विस के माध्यम से जो है समग्र आईडी को आधार कार्ड से लिंक किया जाएगा। अब दोस्तों समग्र आईडी से आधार कार्ड को लिंक करवाना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जो असंगठित मजदूर कार्ड होता है वो इसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो ये सभी के लिए मैंडेटरी है कि वो अपना समग्र आईडी आधार से लिंक करवाएंगे। तो अगर आप एक CSC VLE हैं तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप जो है अपने कस्टमर का किस तरह से समग्र को आधार से लिंक करेंगे, उसका कंप्लीटली प्रोसेस क्या है एंड आपके डिजिटल सेवा पोर्टल पर यह सर्विस नहीं आई है या शो नहीं कर रही है, कौन कौन से एरर यहां पर आ रहे हैं और उनका क्या क्या सॉल्यूशन आपको करना है, सारा कुछ डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हो तो इसी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की नई नई सर्विस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है आपके डिजिटल सेवा पोर्टल पर आ जाना है। अब दोस्तों डिजिटल सेवा पोर्टल पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर जो है न्यूली अराइव्ड, यहाँ पर आपको जो नई नई सर्विस लाइव होती है उनके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है। तो यहीं पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा समग्र EKYC। अगर ये ऑप्शन आपको नहीं आता है तो आप इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे। अगर फिर भी आपको ये ऑप्शन नहीं आता है तो, तो आप जो है अपनी ब्राउजर की हिस्ट्री को एक बार क्लियर कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर समग्र EKYC का ऑप्शन शो होने लगेगा। तो आपको सिंपली करना क्या है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट का पॉपअप ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप व्यू प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करते हो तो आप जो है रिडायरेक्ट कर दिए जाओगे समग्र पोर्टल पर। यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलेगा। यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डिजिटल सेवा कनेक्ट, ठीक है ना। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको जो है आपका CSC ID password login करने के लिए कहा जाएगा। आप यस वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यस वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है आपका CSC ID, आपका नाम और आपका स्टेट आपको शो होगा। आपको यहाँ प्रोसीड वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हो तो आपको अब जो है यहाँ पर समग्र आईडी इंटर करना है। मतलब आप जिस भी किसी कस्टमर की समग्र आईडी को यहाँ पर लिंक करना चाहते हैं मोबाइल से, उनका आप समग्र आईडी यहाँ पर इंटर करेंगे। तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह का एक एरर देखने के लिए मिलेगा। तो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं घबराना है। आपको यहाँ पर जो सेंड एनीवे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पर इस तरह का एक पॉपअप शो होगा, अंकित की गई समग्र आईडी में आपका EKYC उपलब्ध नहीं है, आप EKYC के लिए आगे प्रस्थान करें। तो आपको सिंपली ओके वाले बटन पर प्रेस कर देना है। तो आप जो है रिडायरेक्ट हो जाते हो इस वाले पेज पर। अब दोस्तों यहाँ पर जो है आपको जो समग्र आईडी आपने प्रविष्ट किया था वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, वही आपको यहाँ पर दोबारा से दिखाई देगा। आपको यहाँ पर जो है पंजीकृत आधार मोबाइल नंबर को इंटर करना है, मतलब जो कि उनके आधार में मोबाइल नंबर डला हुआ है उसी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको दोबारा से उसी मोबाइल नंबर को इंटर करना है। उसके बाद इस वाले कैप्चा को आप यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर आपको जो सदस्य की जानकारी देखे एंड दर्ज मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त करने के लिए अनुरोध करे तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। आपके सामने यहाँ पर इस तरह का पॉपअप ओपन हो जाएगा। Do you want to update mobile in Samagra, आपको यस वाले बटन पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप यस वाले बटन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है कैंडिडेट की समग्र डिटेल आपको यहाँ पर शो होगी। अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा गया है, ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना है एंड आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करना है एंड प्रमाणित करें एंड आधार ई केवाईसी के लिए आगे बढ़े, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने जो इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाता है, यहाँ पर आप देख रहे हैं seed your Aadhaar number your Samagra ID, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन को ब्लर किया है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज और देखने के लिए मिलेगी, यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर इंटर कर देना है। आधार नंबर इंटर करने के बाद आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है and request OTP from Aadhaar, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका आधार ऑथेंटिकेशन कंप्लीट हो जाता है। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा जो कि छह डिजिट का रहेगा। आधार कार्ड के द्वारा आपको ओटीपी यहाँ पर इंटर करना है, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करना है एंड दोबारा से आपको ओटीपी ई केवाईसी पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ई केवाईसी के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें कि आपको व्यक्ति की कंप्लीटली इंफॉर्मेशन शो होगी, ठीक है ना। आपको यहाँ पर आपकी इंफॉर्मेशन दिखाई देगी। उसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले चेकबॉक्स को चेकमार्क करना है। यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर, आपका नाम दिखाई देगा, मैंने ब्लर कर दिया है। आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करना है। तो जैसे ही आप update your name and gender and date of birth के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपका अपडेशन सक्सेसफुल हो जाता है, मतलब आपका ई केवाईसी यहाँ पे हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है समग्र आईडी को आधार से लिंक कर सकते हैं इजीली। अभी यहाँ पर कुछ इश्यूज देखने के लिए मिल रहे हैं, हो, हो सकता है कि अभी यहाँ पर आपको ओटीपी नहीं आ रहा हो, लेकिन ये जो है समय के साथ साथ थोड़ा सा सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को समग्र ई केवाईसी के बारे में कंप्लीटली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। इस सर्विस में अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स कर सकते हैं। अभी ये सर्विस दोस्तों केवल मध्य प्रदेश के लिए लाइव की गई है। आप कौन से स्टेट से रहने वाले हैं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है कि मैं हर एक स्टेट के लिए अलग-अलग सर्विसेज लेकर आ रहा हूं और आप लोगों को बता रहा हूं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेज वाले इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।